कि लोग ना हीलिंग में आकर ना वो ईगो छोड़ नहीं पाते।
यही था मेरा अगला सवाल।
आप हीलिंग में आ गए हो ना तो नमन कीजिए। आप भी महान हैं कि आप मुझे परमिशन दे रहे हैं, मैं आपको हील कर लूँ। मेरे तरफ़ से साक्षात प्रणाम है, आपको दंडवत प्रणाम। महान आप भी हैं, यदि मैं महान हूँ तो। भक्त भी महान है, भगवान भी महान है। दोनों में से कोई कम नहीं है। अब जब परेशानी आती है तो इंसान थोड़ा ईगो में चला जाता है।
हम्म।
मेरी मुसीबत पता है तुम्हें कैसी है? मुसीबत अपनी जगह, ईगो अपनी जगह। तुम अपनी डिसीज का ईगो लिए क्यों घूम रहे हो? अभी बस मेरे पास थोड़े पहले किसी का कैंसर पेशेंट का कॉल आया। आपको पता है कैंसर क्या होता है? मैं कैंसर कुछ भी होता हो, ईगोस्टिक तो नहीं होता होगा। ईगो से आ सकता है, रिजॉल्व तो नहीं हो पाता होगा।
हम्म।
पहले वो दो मिनट चुप रहे और फिर बहुत ज़ोर से हंसे, कहते हाँ सर लग तो ऐसे कुछ रहा है, क्योंकि उन्हें भी लगा कि हाँ ये कुछ गलत हो गया।
हाँ हम्म।
मैं कहा देखो सोच के देखो, दो मिनट और ले लो, शांति से विचार करो, कहीं ईगो तो नहीं दे रहा कैंसर तुम्हें। एक तरफ़ मृत्यु मृत्यु लेके आ रहा है, एक तरफ़ ईगो लेके आ रहा है, तुम्हें ईगो मार रहा है, कैंसर नहीं। तुम ईगो छोड़ दो, कैंसर भाग जाएगा। बहुत देर
प्रॉब्लम हमारी क्या है ना, हम ना हर चीज़ को ना पकड़ के बैठ जाते हैं।
हमें सब चाहिए और एक साथ चाहिए और अनैतिक भी तरह तरह से चाहिए।
सब चाहिए हमें, एक साथ चाहिए।
आपको दस ग्राम चाहिए पर आप सौ ग्राम की भूख लेके बैठे हो। अरे खाने में नमक दस ग्राम चाहिए तो दस ग्राम ही डालो, सौ ग्राम डालो, कड़वा हो जाए खाना। मान लो मुझे पैसा चाहिए, अब मुझे सारा चाहिए, क्या करोगे उसका? माथे पे नोट चिपका चिपका के घूमोगे, पूरे शरीर पे नोट चिपका लो। क्या बनाया उससे तुमने? अहंकार।
हम्म।
कितना चाहिए था? जितना चाहिए था उसने दे दिया ना। <clears throat> खुश हो ना आज, सही जी पा रहे हो ना।
हम्म।
यही बात पर मैं अपने आप को याद दिलाता हूँ। मैं बार बार अपने आप को याद दिलाता हूँ, तू खुश है ना, तो ये चाहिए उससे फालतू दे दिया ना, अब क्या दिक्कत है? मजा ही इसी में। इंसान मलंग फील करता है इसके बाद तो। जो ले लिया वो उसका है। कई लोग रिश्ता, आपने रिश्ता खोने की बात करी कि रिश्ता खो लेते हैं, कई लोग पेन में आते हैं। मेरे से अभी कल परसों कोई बात कर रहा था कि मैंने एक रिश्ता खो दिया।
हम्म।
मैं कहा आपने रिश्ता खो दिया या सही टाइम पर वो मुक्त हो गया? क्यों चला गया मुझे छोड़कर? मैं कहा ये आपका अहंकार है, प्यार है? दुखी कौन है, एक माँ, एक पिता या अहंकार? जिसकी मृत्यु थी उसकी मुक्ति थी, मुक्ति पर वो चला गया।
हम्म।
रोना किस बात का? इस बात का कि मुझे छोड़ के क्यों चला गया? इस उम्र में कैसे हम जीवन यापन करेंगे? मतलब बच्चा ग्रेचुटी या प्रोविडेंट फंड था आपका, एलआईसी पॉलिसी बच्चा आपका। जब उसे जाना था महादेव ने बुलाया, वो चला गया। आप महादेव के कर्मों में घुसने वाले कोई नहीं होते। यदि मेरे परिवार में भी कोई जाएगा, मैं हाथ जोड़ के महादेव को धन्यवाद बोलूँगा, आपने उसे मुक्त करा। मैं कोई नहीं होता उसके काल में घुसने वाला। काल है जिसे लेके जाना है, रहेगा। मुझे रह, रहना है, मैं रहूँगा, कल को मैं भी चला जाऊँगा शायद।
जाना तो एक दिन सब नहीं है।
सबको है, पर मैं अपना कर्म करके जाऊँगा।
हम्म।
इंपॉर्टेंट सर कर्म है। हम लोग ना रिश्ते को आपने कहा पकड़ के रखते हैं, हम हर चीज पकड़ रहे हैं, ये भी साथ रहे वो भी साथ रहे, जाना सबने है, ये नियति है।
हाँ।
हम इससे लगातार लड़ लड़ के ना अपने आप को स्ट्रांग नहीं बना रहे, अपने आप को वीक बना रहे हैं।
हमको एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए हर एक चीज़ ना।
सर इस मोमेंट को जब मैं आपके साथ बेहतर जी रहा हूँ ना, कल को मैं रहूं रहूं ना रहूं, आप रहे ना रहे, ये मोमेंट तो रहेगा।
<clears throat> हम्म। हम्म।
हमने जी लिया ना एक पल, बहुत बड़ी बात है।
हम्म।